शांतिपुर गांव में हरीश नाम का एक लड़का रहता था। हरीश का परिवार बहुत गरीब था। उसके पिता खेती करते थे और मां घर संभालने के साथ साथ खेती में उसके पिता की मदद भी करती थी। बड़ी मुश्किल से उनका गुजारा चल रहा था। हरीश अपने घर की आर्थिक स्थिति बदलना चाहता था। वो दसवीं क्लास में पढ़ता था और शाम के वक्त अपने खेत में उगाई हुई सब्जियों को बाजार में बेचा करता था। हरीश बड़ा होकर भारतीय सेना में भर्ती होना चाहता था। वो जब भी किसी फौजी को देखता तो बस एकटक देखता रह जाता। उसे भारतीय सेना की वर्दी, अनुशासन और खास तौर पर अपने देश के लिए कुछ भी कर गुजरने का जज्बा बहुत भाता था। एक दिन उसने अपने दोस्त के घर टीवी पर गणतंत्र दिवस की परेड देखी। परेड में भारतीय जवानों के शौर्य को देखकर उसे बहुत अच्छा लगा। इसके बाद घर जाकर हरीश अपनी माँ से,
माँ, माँ, कहाँ हो तुम? जल्दी यहां आओ, कुछ बात करनी है तुमसे।
क्या हुआ, क्यों इतना हल्ला मचा रहा है?
माँ, मैं सोनू के घर से आ रहा हूं, उसके घर नया टीवी आया है।
हाँ तो हमारी हालत तू जानता नहीं क्या? अपने बाबा से टीवी की बात मत कह देना वरना।
अरे माँ, मेरी पूरी बात तो सुनो। मुझे टीवी नहीं चाहिए। मैंने उस पर गणतंत्र दिवस की परेड देखी। क्या शान थी हमारे देश के जवानों की, और क्या जबरदस्त परेड कर रहे थे वो। मैं तो बस देखता ही रह गया माँ। माँ, मुझे भी सेना में जाना है।
अच्छा तो ये बात है। पहले भी न जाने कितनी बार तेरा ये राग सुन चुकी हूँ। बेटा तू हमारा अकेला लड़का है, हमें किसका सहारा है तेरे सिवा? और अगर तू भी।
माँ, फौज में नौकरी करने वालों को अच्छी तनख्वाह भी तो मिलती है। मैं हमारी सारी मुश्किलें दूर कर दूंगा। और रही बात आप लोगों से दूर रहने की, तो अगर हर कोई ऐसे सोचने लगा तो देश की रक्षा कौन करेगा माँ?
बात तो तेरी ठीक है बेटा, पर फौज में नौकरी कब और कैसे मिलेगी उसके बारे में तू कुछ जानता भी है?
फिलहाल तो नहीं माँ, पर जल्दी जान लूंगा। आप बस बाबा को मना लेना, ठीक है?
इतना कहकर हरीश बाजार में सब्जी बेचने चला गया। बिमला काफी देर तक उसके बारे में सोचती रही। वो दिल से चाहती थी कि हरीश का भारतीय सेना में जाने का सपना पूरा हो जाए, पर वो माँ भी थी। उधर बाजार में हरीश रोज की तरह सब्जी बेचने में लगा था कि तभी वहां एक बस आकर रुकी। उसमें से भारतीय सेना की वर्दी पहने एक हट्टा कट्टा नौजवान उतरा। हरीश ने जैसे ही उसे देखा तो खुद को रोक नहीं पाया। वो अपनी सब्जी वहीं छोड़कर उस फौजी के पास गया और उससे बोला,
साहब जी, अ, जी जी नमस्ते साहब। अ, मैं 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 हरीश हूं। उधर सब्जी का ठेला है मेरा, अ, कुछ खरीद लीजिए साहब।
नहीं बेटा, मैं तो यहाँ किसी काम से आया हूँ बस। सब्ज़ी खरीद कर क्या करूँगा? अच्छा आ, कोई बात नहीं साहब, मत खरीदिए। ये गाजर रख लीजिए, बिल्कुल ताजी है, मेरे खेत की है। मुझे इसके पैसे नहीं चाहिए आपसे। अच्छा ठीक है, लाओ दे दो। अब मुझे साफ़ साफ़ बताओ बात क्या है, क्या कहना चाहते हो? साहब, मैं दसवीं क्लास में पढ़ता हूँ और आपकी तरह मैं भी सेना में भर्ती होना चाहता हूँ, पर कैसे ये नहीं जानता। <laughs> अच्छा बरखुरदार, ये बात है तो सुनो, दसवीं अच्छे नंबरों से पास कर लो और जुट जाओ कसरत में। करीब छह महीने बाद पास के ही शहर में भर्ती होने वाली है। अगर दौड़ में कमाल कर गए तो बात बन सकती है, ठीक है? जी अच्छा, ये तो ये तो बहुत अच्छी बात है साहब, मैं जी जान लगा दूँगा। साहब, अपनी गाजर की कसम।
हरीश की बात पर राकेश जोर से हंसता है और उसे फौज में भर्ती होने के सारे नियम और तरीके समझा देता है। अगले ही दिन से हरीश ने पूरा ध्यान अपनी शारीरिक क्षमता को बढ़ाने और दसवीं की परीक्षा पर लगा दिया। वो दिन भर कसरत करता और रात को मन लगाकर पढ़ाई करता। उसका ये जुनून देखकर उसके माँ बाबा भी उसकी तैयारी में उसका पूरा साथ दे रहे थे। हरीश ने दसवीं की परीक्षाएँ अच्छे नंबरों से पास कर ली और ऐसे ही छह महीने गुजर गए। हरीश सही समय पर भर्ती के लिए पहुँच गया। उसने देखा कि वहाँ उसके जैसे हज़ारों बच्चे फौज में भर्ती होने के लिए आए थे, वो भी पूरी तैयारी के साथ। सबने दौड़ने के लिए मज़बूत जूते पहने हुए थे, लेकिन उसके पैरों में तो पुरानी और कमज़ोर सी चप्पलें थी। अगर वो उन्हें पहनकर दौड़ता तो वो ज़रूर टूट जाती और उन चप्पलों के अलावा उसके पास पैरों में पहनने के लिए कुछ भी नहीं था। उसने नंगे पैर दौड़ने का फैसला किया। जैसे ही दौड़ शुरू हुई, हरीश पूरी ताकत से भागा, लेकिन थोड़ी ही दूर भागने पर उसके पैरों में छोटे छोटे कई पत्थर चुभ गए। वो फिर भी भागता रहा, लेकिन धीरे धीरे दर्द की वजह से उसकी रफ्तार कम होती गई। वो दौड़ में पिछड़ गया, जिसकी वजह से उसका सिलेक्शन नहीं हो सका। हरीश बहुत उदास था। उसके पैरों से खून बह रहा था, लेकिन उन घावों से ज़्यादा उसे फौज में भर्ती ना हो पाने का दर्द ज़्यादा था। उसने किसी तरह खुद को संभाला और अपनी पुरानी चप्पलें पहनकर वापस अपने घर चला गया। अब वो दिन भर चुपचाप रहने लगा। उसकी खुद से उम्मीद टूट गई थी। एक दिन अचानक उसके घर का दरवाज़ा किसी ने खटखटाया। हरीश ने दरवाज़ा खोला तो सामने राकेश था, वही भारतीय जवान जिसने हरीश को उस भर्ती के बारे में बताया था। राकेश ने हरीश से कहा,
और बरखुरदार, कैसे हो? अरे साहब, आप और मुझ गरीब के घर। आइए ना, अंदर आइए।
राकेश घर के अंदर आता है। हरीश उसे पानी पिलाता है, फिर राकेश उसके हाथों में एक डिब्बा देता है और कहता है,
तुम आज सब्जी बेचने बाजार नहीं गए? वो तो अच्छा हुआ कई लोगों ने तुम्हारे घर का रास्ता बता दिया। अब चलो वो सब छोड़ो, ये लो, मैं ये तुम्हारे लिए लाया हूं। अब मेरे लिए? अब साहब, लेकिन मैं कैसे, अब, क, क, क्या क्या है ये? बरखुरदार, खोलोगे तब तो जानोगे ना।
हरीश उस डिब्बे को खोलता है। उसमें नए जूते थे। उन जूतों को देखकर हरीश की आंखों में आंसू आ जाते हैं। राकेश उसके कंधे पर हाथ रखकर कहता है,
मैं उस दिन था वहां पर, मैंने सब देखा। इतनी जल्दी हिम्मत हार जाओगे तो देश के लिए कैसे लड़ोगे? अगले महीने फिर से भर्ती होगी, लेकिन दूसरे शहर में। और हां, ये लो कुछ पैसे हैं, तुम्हारे काम आएंगे। जान लगा देना इस बार।
हरीश राकेश के पैरों में गिर जाता है। राकेश उसे उठाकर गले लगाता है। हरीश इस बार पहले से भी ज्यादा मेहनत करता है और ठीक एक महीने बाद भर्ती के लिए पहुंच जाता है। इस बार उसे खुद पर पहले से भी ज्यादा भरोसा था और उसके पास नए जूते भी थे। दौड़ जैसे ही शुरू हुई वो गोली की रफ्तार से दौड़ने लगता है। वो दौड़ में अव्वल आता है। बाकी टेस्ट भी वो आसानी से पास कर लेता है और इसके साथ ही हरीश के जीवन का सबसे बड़ा सपना पूरा हो जाता है। उसे भारतीय सेना में भर्ती कर लिया जाता है। वो सबसे पहले जाकर राकेश से मिलता है और उसके पैर छूकर उससे आशीर्वाद लेता है। राकेश उसके लिए बहुत खुश होता है। उसके माँ बाबा भी इस खबर से बहुत खुश होते हैं। हरीश अपने माँ बाबा का आशीर्वाद लेकर अपनी ट्रेनिंग पर चला जाता है। ट्रेनिंग खत्म होने के बाद उसकी पहली पोस्टिंग कश्मीर में होती है। उसने अपनी ट्रेनिंग पूरी मेहनत से की थी। ठीक उसी तरह कश्मीर में भी वो पूरे जज्बे के साथ अपनी ड्यूटी निभाने लगता है। एक दिन हरीश अपने तीन साथियों के साथ पेट्रोलिंग पर था। तभी सीमा पार से कुछ आतंकवादी घुसपैठ की कोशिश करने लगते हैं। हरीश ने तुरंत वायरलेस पर इस बात की खबर अपने कैप्टन को दी। कैप्टन ने उससे कहा,
हरीश, मैं यहां से टीम भेज रहा हूं, लेकिन तब तक तुम्हें अपने दोनों साथियों के साथ उन्हें रोकना होगा। याद रहे, कोई भी बचकर भागना नहीं चाहिए। जी सर।
हरीश अपने साथियों के साथ मिलकर योजना बनाता है। आतंकवादी पांच थे। हरीश और उसके साथी बिना आवाज किए उनके बिल्कुल नजदीक गए और अचानक उन पर हमला बोल दिया। आतंकवादी भी हथियारों से लैस थे। उन्होंने भी जवाबी हमला शुरू कर दिया। हरीश अपने साथियों के साथ पूरी जांबाजी से लड़ा और उन्होंने मिलकर तीन आतंकवादियों को ढेर कर दिया, जबकि एक को अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन एक आतंकवादी वहां से भागने लगा। हरीश ने अपने दोनों साथियों को बंदी आतंकी को पकड़कर रखने को कहा।
उस आतंकवादी के पीछे भागा। जब हरीश उसके काफी नजदीक पहुंच गया तो उस आतंकवादी ने हरीश पर कई फायर कर दिए। हरीश गोलियों से बचने के लिए जमीन पर लेट गया, लेकिन फिर भी उसके एक पैर में कई गोलियां लग गईं। इस सब के बावजूद वो उठ खड़ा हुआ और उस आतंकवादी को दबोच लिया और तुरंत ही उसके सिर पर वार करके उसे बेहोश कर दिया। कुछ घंटों बाद बाकी जवान वहां पहुंचे। उन्होंने उस आतंकवादी को कब्जे में लिया और हरीश को अस्पताल लेकर गए। अस्पताल में हरीश के पैर का ऑपरेशन हुआ और उसके बाद जब हरीश को होश आया तो डॉक्टर ने उसे बताया।
हरीश, तुमने बहुत बहादुरी दिखाई, हमें गर्व है तुम पर। लेकिन लेकिन क्या डॉक्टर साहब, क्या बात है, क्या हुआ है? तुम्हारा पैर बुरी तरह से घायल हो गया था। जहर तेजी से बढ़ रहा था, इसलिए ना चाहते हुए भी हमें तुम्हारा पैर काटना पड़ा। क्या? ये क्या कह रहे हैं आप? ये क्या कह रहे हैं आप डॉक्टर साहब? मेरा पैर नहीं, नहीं।
हरीश खुद पर से चादर हटाता है और अपने कटे हुए पैर को देखकर जोर जोर से रोने लगता है। तभी राकेश वहां आ जाता है और उसे गले लगाकर उसे चुप कराता है। हरीश रोते हुए उससे कहता है,
साहब देखिए ना ये क्या हो गया साहब, हम मैं किसी काम का नहीं रहा साहब। मैं कैसे करूंगा अपनी ड्यूटी, कैसे अपने देश के लिए लड़ूंगा मैं? नहीं हरीश, तुमने जो किया है वो बहादुरी की बहुत बड़ी मिसाल है। तुम्हारी वजह से ही वो आतंकवादी अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो पाए। तुमने अपने देश की रक्षा की है, और कौन कहता है कि एक पैर खो देने से तुम बेकार हो गए। तुम अभी भी देश की सेवा कर सकते हो हरीश। पर पर कैसे? भले ही तुम अब खुद बॉर्डर पर नहीं लड़ सकते, लेकिन अपनी कमी को पूरा करने के लिए नए हरीश तो तैयार कर ही सकते हो ना। तुम अपने जैसे कई बच्चों को रास्ता दिखा सकते हो, उन्हें फौज के लिए तैयार कर सकते हो, और ऐसा करके तुम अपने देश की सेवा ही तो करोगे। जी साहब, आपने बिल्कुल सही कहा, मैं ऐसा ही करूंगा। जैसे आपने मुझे हौसला दिया, मैं भी दूसरों को दूंगा।
इतना कहकर हरीश राकेश के गले लग जाता है। भारतीय सेना ने पूरे सम्मान के साथ हरीश को विदाई दी। छाती पर मेडल सजाए बैसाखी के सहारे हरीश अपने गांव वापस आता है। उसके माँ बाबा के साथ पूरा गांव उसके स्वागत में खड़ा था। आंखों में आंसू लिए हरीश अपने माँ बाबा के गले लगता है और अगले ही दिन गांव के स्कूल में जाता है और सारे बच्चों को इकट्ठा करके उनसे पूछता है,
हां तो बच्चों, मुझे यह बताओ, आप में से कौन ऐसा है जो भारतीय सेना में जाकर देश के लिए जान की बाजी लगाना चाहता है?
वहां पर खड़े सारे बच्चे अपना हाथ खड़ा करते हैं। हर बच्चे के चेहरे पर देशभक्ति का भाव था और हरीश के चेहरे पर सुकून भरी मुस्कान।
गरीब बेटी बनी ऑफिसर। पूजा अपने माता-पिता के साथ टनकपुर में रहती थी। पूजा के पिता राजेश को किसी एक काम में टिककर मेहनत करना नहीं भाता था। वह जब देखो अपना रोजगार बदलता रहता था। इस वजह से पूजा की मां बेला बहुत परेशान होती थी। राजेश का जब रोजगार नहीं चलता था तो वह सारा गुस्सा बेला पर निकाल देता था और गुस्से में कई कई दिन घर नहीं आता था। बेला आसपास के घरों में खाना बनाने का काम करती थी और जो भी पैसा आता उससे घर का गुजारा करती थी। बेला का सपना था कि पूजा पढ़ लिख कर एक बड़ी ऑफिसर बने। वह पूजा को एक सरकारी स्कूल में पढ़ा रही थी। बेला पूजा की आगे की पढ़ाई के लिए भी सोचती थी। एक दिन बेला ने पूजा को बुलाया और कहा, पूजा मेरी प्यारी बेटी, अगर मैं जिंदा रही तो तुझे अपनी आंखों से एक बड़ा अफसर बनते देख पाऊंगी। और अगर मुझे कुछ हो जाता है ना तो वादा कर, तू मेरा सपना जरूर पूरा करेगी। अपनी पढ़ाई को आगे पूरा करेगी तू, चाहे कितनी भी मुश्किल आ जाए, पर तू अपने लक्ष्य को भूलेगी नहीं। तू एक दिन बड़ी अफसर जरूर बनेगी।
माँ, आपको कुछ नहीं होगा, और देखना मैं आपका सपना जरूर पूरा करूंगी, और वो भी आपकी आंखों के सामने। अच्छा, अब आप जल्दी से उठो, और मुझे ना बहुत जोरों की भूख लग रही है, पेट में चूहे कूद रहे चूहे। जल्दी से गरम गरम खाना दो, और आज मैं आपके हाथ से खाऊंगी।
हाँ हाँ, बना रही हूँ। पता नहीं ये लड़की तो बिल्कुल बचपना नहीं छोड़ती।
माँ की लाडली बेटी जो हूँ।
बेला पूजा को अपने हाथ से खाना खिलाने लगी। बेला सोच रही थी कि अगर उसे कुछ हो गया तो पूजा कैसे पढ़ाई पूरी कर पाएगी, पूजा कैसे बनेगी एक बड़ी ऑफिसर। ये चिंता बेला को हमेशा परेशान करती रहती थी। और राजेश एक गैर जिम्मेदार पिता था। ये बात बेला जानती थी, पर उस वक्त बेला ने सब कुछ भगवान भरोसे छोड़ दिया। धीरे धीरे दिन बीतने लगे। राजेश को घर से गए दो हफ्ते बीत चुके थे। एक दिन बेला जब घरों से काम करके लौटी तो उसने देखा कि राजेश घर आया हुआ है और अलमारी में से कुछ ढूंढ रहा है।
बेला ने राजेश से कहा, अरे आ, आ, आप कब आए? आप कुछ ढूंढ रहे हो अलमारी से?
हाँ, वो तेरी जो सोने की दो चूड़ियाँ थी, वो कहाँ रखी हैं? दे जरा मुझे। वो मेरा दोस्त सूरज स्टेशन पर मेरा इंतज़ार कर रहा है।
स्टेशन पर? मतलब आप कहीं जा रहे हो? पर चूड़ियाँ किस लिए चाहिए आपको?
सवाल जवाब कम किया कर, तेरी ज़ुबान बहुत चलने लगी है। अब मेरे काम में अड़ंगा मत डाल। वैसे भी मैं एक बहुत बड़ा सौदा करने दूसरे शहर जा रहा हूँ। तू बस चूड़ियाँ दे दे मुझे जल्दी से।
पर वो चूड़ियाँ तो मैंने पूजा की पढ़ाई के लिए रखी हुई हैं जी। आगे की बड़ी पढ़ाई में उसके काम आएँगी।
अरे तेरी आँखों पर पट्टी बाँध दी है किसी ने, जो लड़की को पढ़ाने की लत में पागल हुई जा रही है। छोड़ इसे पढ़ाने की बातें और चूल्हा चौका की शिक्षा दे, इसके काम आएगी। कहाँ रखी हैं चूड़ियाँ? हाँ, ये मिल गई। चल, अब मैं निकल रहा हूँ। देखता हूँ बस काम हो जाए।
बेला रोती रही कि सोने की चूड़ियाँ मत ले जाओ, ये चूड़ियाँ पूजा की पढ़ाई के लिए रखी हैं। पर राजेश नहीं रुका, वो चूड़ियाँ लेकर चला गया। बेला रोने लगती है। पूजा उसे चुप कराती है। थोड़ी देर बाद बेला को खाना बनाने घरों में भी जाना था। वह पूजा को पढ़ाई करने का बोलकर खाना बनाने चली जाती है। बेला सारा दिन घर का काम भी करती है और सुबह शाम घरों में खाना भी बनाती है। लगातार काम में ध्यान देने की वजह से बेला ने अपने ऊपर ध्यान देना बिल्कुल छोड़ दिया। पूजा बेला को कई बार समझाती कि मां इतना काम ना करो, पर बेला उसकी बात नहीं मानती थी। एक दिन राजेश घर वापस आया तो उसका मुंह लटका हुआ होता है। वह बेला से कहता है,
जिस काम में हाथ डालता हूँ बर्बाद हो जाता हूँ। पता नहीं कैसी किस्मत है। इतने रोज़गार बदल चुका हूँ, पर सभी में नुकसान ही हाथ लगा है। चूड़ियाँ बेचकर सोचा सूरज के साथ मिलकर काम करूँगा। बोल रहा था अच्छा काम है, नमक के दो ट्रक मिल रहे हैं, सस्ते दामों पर ले लूँ और महँगे दामों पर बेच दूँ। पर बारिश की वजह से सारा नमक गीला था। ये बाद में देखा, सारी बोरियाँ नमक की खराब थी। बेचने वाला भाग गया। क्या करता, खाली हाथ शहर वापस आ गया।
बेला ये सब सुनकर सदमे में आ जाती है।
उसने जो चूड़ियां पूजा की पढ़ाई के लिए बचाकर रखी थीं, वह भी बिक गई। धीरे धीरे राजेश घर का सब कुछ बेचता चला गया। यहां तक कि बेला के पास शादी के कुछ पीतल के बर्तन रखे थे, राजेश ने वो भी बेच दिए। अब तो हर वक्त राजेश बस सिगरेट और शराब के नशे में धुत रहता था। बिल्कुल काम धंधा करना राजेश छोड़ चुका था। बेला बहुत दुख में रहने लगी। धीरे धीरे वक्त बीतता गया। पूजा भी अब बड़ी हो गई थी। वो कई बार बेला से कहती,
माँ, मैं सोच रही हूँ कि मैं भी कोई नौकरी ढूंढ लूं तो आपका हाथ भी बटा लूंगी और आपको भी थोड़ा सहारा हो जाएगा।
नहीं पूजा, नहीं, अभी <coughs> अभी तुम्हारी कॉलेज की पढ़ाई शुरू हो जाएगी। <coughs> तुम तुम सिर्फ पढ़ाई में अपना पूरा ध्यान लगाओ, बाकी मेरी चिंता मत करो तुम। <coughs> मैं बिल्कुल ठीक हूँ, <coughs> ठीक हूँ मैं।
बेला की तबीयत भी अब खराब रहने लगी थी, इसलिए पूजा को मां की चिंता सता रही थी। राजेश ने बेला का ध्यान रखना बिल्कुल बंद कर दिया था। एक दिन राजेश एक व्यक्ति को अपने साथ लेकर आता है। बेला काम पर गई हुई होती है। राजेश पूजा को कहता है,
पूजा, जा जाकर दो कप बढ़िया सी चाय बना ला। आओ बैठो मोहन जी, अभी पूजा की मां आती ही होगी, फिर बात करते हैं।
पूजा चाय लेकर आती है, तभी बेला भी आ जाती है। राजेश उसे मोहन से मिलवाता है। मोहन चाय पीकर चला जाता है तो राजेश बेला को बताता है,
बेला, तुम्हें लड़का कैसा लगा? मैंने पूजा के लिए बात कर ली है। मोहन जी बिना दहेज के पूजा से शादी करने को तैयार हैं।
ये, ये आप क्या कह रहे हो? मैं मैं पूजा की शादी नहीं करना चाहती। पूजा को पढ़ाई करनी है अभी, उसकी उसकी पढ़ाई बाकी है।
अरे हो गई जितनी पढ़ाई करनी थी, अब चुपचाप इसकी शादी कर और इसको अपने घर भेज। कब तक इसे अपने घर पर बैठा कर रखेंगे? और रोज रोज ऐसा रिश्ता हाथ में नहीं आता, समझी? मोहन जी से मैंने बात कर ली है, तू बस शादी में जो दो जोड़े देने हैं वो तैयार कर ले।
बेला राजेश की बात सुनकर परेशान हो जाती है। बेला चाहती थी कि पूजा ऑफिसर बन जाए, पर राजेश उसकी शादी के लिए रिश्ते लाने लगा था।
इसी सोच में पड़ी बेला चिंता में घुलने लगी और एक दिन वह पूजा से बोली,
पूजा, पता नहीं बेटा, बड़ी बड़ी घबराहट हो रही है और मन भी बड़ा बेचैन हो रहा है बेटा, बहुत बेचैनी है।
माँ, आपको तो ठंडे पसीने आ रहे हैं, चलो मैं आपको डॉक्टर के पास लेकर चलती हूँ।
पूजा रोती हुई जल्दी जल्दी बेला को रिक्शे पर बिठाकर हॉस्पिटल के लिए निकल पड़ती है। पूजा बेला को लेकर हॉस्पिटल पहुंचती है। डॉक्टर बेला का चेकअप करता है और पूजा से कहता है,
आई एम सॉरी, इन्हें हार्ट अटैक आया है, हम इन्हें नहीं बचा सके।
नहीं डॉक्टर साहब, आप ऐसा नहीं कह सकते, मेरी माँ नहीं मर सकती। एक बार और चेक करो ना डॉक्टर, एक बार और चेक कर लो। सुबह तक तो सुबह तक तो बिल्कुल ठीक थी, अब अब अचानक उन्हें क्या हो गया डॉक्टर, क्या हो गया मेरी माँ को?
देखिए पूजा जी, हम कुछ नहीं कह सकते, शायद इन्हें कोई बड़ा सदमा लगा है।
पूजा को समझ आ जाता है कि उसकी शादी की बात को सुनकर मां को सदमा लगा था, जिसे वो बर्दाश्त नहीं कर सकी। मां के जाने के बाद बिल्कुल टूट चुकी थी। बेला की मौत के बाद राजेश ने भी शराब पी पी कर अपना लिवर खराब कर लिया था। वह भी अब बिस्तर पर ही आ गया था। पूजा बहुत ज्यादा दुखी हो गई, क्योंकि मां को तो वो पहले ही खो चुकी थी, जिसका उसे सहारा था, और पिता राजेश भी बीमारी के चलते बिस्तर पर पड़ा था। एक दिन राजेश ने पूजा से कहा,
पूजा, मेरी बच्ची मुझे माफ कर दे, मैं तेरा पिता कहलाने के लायक नहीं हूं। आज तेरी मां मेरी वजह से ही मरी है। ना मैं उसे इतने दुख देता और ना वो इतनी जल्दी इस दुनिया से जाती। पूजा, तू अपनी पढ़ाई पूरी करके एक बड़ी ऑफिसर बनना, तेरी मां की अंतिम इच्छा यही थी।
इतना कहते ही कुछ दिनों में राजेश की तबीयत ज्यादा बिगड़ने लगी और राजेश भी गुजर जाता है। बेला और राजेश के देहांत के बाद पूजा पर मानो दुखों का पहाड़ टूट गया। पूजा इस दुनिया में पूरी तरह से अकेली हो गई थी। सारा सारा दिन पूजा उदास बैठी रहती थी। एक रात सपने में पूजा को अपनी मां बेला दिखाई देती है। बेला की आत्मा पूजा से कहती है,
पूजा, उठ मेरी बच्ची, देख भविष्य तेरा इंतजार कर रहा है। तूने मुझे वादा किया था, मेरे मरने के बाद भी तू अफसर बनकर मेरा सपना पूरा करेगी। उठ जा बेटी, अभी तुझे हिम्मत नहीं हारनी, अभी तो बहुत मेहनत करनी है और मेरा आशीर्वाद है, तू अफसर जरूर बनेगी। उठ मेरी बच्ची, उठ।
तभी हड़बड़ाहट में पूजा सपने से उठ बैठती है और वो अपने लक्ष्य को याद करने लगती है। वो मां को दिया वादा पूरा करना चाहती थी, इसीलिए वो सुबह उठी और तैयार होकर जैसे ही घर से निकलने लगी, एक महिला पूजा के पास आती है और कहती है,
बेटी, मेरा नाम सुशीला है, ये बेला का ही घर है ना?
जी, मैं उनकी बेटी पूजा हूँ।
बेटा, तुम्हारी माँ बेला कहाँ है? काफी दिनों से वो खाना बनाने के काम पर भी नहीं आ रही।
आंटी जी, मेरी माँ और मेरे बाबा दोनों अब इस दुनिया में नहीं रहे।
बेटी, ये तो बहुत दुख की बात है। बेला हमारे घर कई सालों से खाना बनाने का काम कर रही थी। वो अक्सर तुम्हारे बारे में बताती थी कि बस एक दिन मैं अपनी बेटी को बड़ा अफसर बनते देख लूं, और इसके लिए बेला ने मेरे पास एक लाख रुपए की कमेटी भी डाल रखी थी। हर महीने वो अपनी तनख्वाह में से इस कमेटी के पैसे कटवा लेती थी ताकि तुम्हारी पढ़ाई की काम आ सके। बेटी, वो तुम्हारी पढ़ाई के लिए ही तो ये रुपए जोड़ रही थी। बेला काफी दिनों से आई नहीं, तो मैंने सोचा आज मैं ही ये कमेटी के पैसे बेला को दे आऊं, पर वो बेचारी तो अब इस दुनिया से ही चली गई। बेटी, एक काम करो, ये तुम्हारी माँ की अमानत है, ये एक लाख रुपए अपने पास संभाल कर रखो और अपनी पढ़ाई को मन लगा कर पूरा करो। तुम्हारी माँ का सपना तुम्हें पूरा करना है बेटी, और किसी भी चीज की जरूरत हो तो बेझिझक मुझे बोल देना, ठीक है?
सुशीला द्वारा दिए गए एक लाख रुपए अपने हाथों में लेकर पूजा अपनी मां को याद कर तेज तेज रोने लगी। धीरे धीरे पूजा अपनी मां के द्वारा जोड़े गए रुपयों की मदद से मेहनत और लगन द्वारा पढ़ाई पूरी करती है और एक दिन अच्छे नंबरों से पास होती है। पूजा को सरकार की तरफ से आगे की पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप भी मिलती है।
ये देखकर पूजा अपने माता-पिता की तस्वीर को प्रणाम करती है और उनके आशीर्वाद को याद करती है। इसके बाद पूजा ने अपनी मां से किया वादा पूरा करने के लिए पूरी मेहनत की और एक दिन पूजा बड़ी ऑफिसर बन गई। मां से किया वादा पूरा करके एक गरीब की बेटी ऑफिसर बन जाती है।